डियर स्टूडेंट्स, चलिए हम लोग आज स्टार्ट करते हैं class 10th की, 10th क्लास के मैथ सब्जेक्ट को पढ़ना स्टार्ट करते हैं। 10th क्लास के मैथ, जैसा कि आपको पता है NCERT से हम लोग इसको कंप्लीट कर रहे हैं मैथ्स को। और इस कौन सी एक्सरसाइज चल रहे थे तो एक्सरसाइज भी बता देना चाहते हैं। एक्सरसाइज हम लोग पढ़ रहे थे 4.4। अब 4.4 में आपको ये बताया गया था कि पहला का जितना भी क्वेश्चन है, मूलों का प्रकृति अस्तित्व है कि नहीं ज्ञात कीजिए। तो पहला आप लोगों ने बहुत बहुत किया, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और हम लोग जो स्टार्ट करते हैं वो दूसरे नंबर से स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन का सॉल्यूशन, ठीक है। टोटल 5 क्वेश्चन है। तो बहुत खुशी का बात है कि आज हम लोगों का चौथा चैप्टर एंड हो जाएगा, ठीक है। चौथा चैप्टर जो है द्विघात समीकरण, ये हम लोगों का खत्म हो जाएगा। फिर हम लोग एक नए चैप्टर की ओर, नए प्रश्नावली की तरफ, नए पाठ की तरफ हम लोग अग्रसर होंगे, उसको हम लोग पढ़ेंगे। फिलहाल दूसरा क्वेश्चन को जरा बढ़िया से पढ़िए। बोल क्या रहा है, निम्न प्रत्येक द्विघात समीकरण में k का ऐसा मान ज्ञात कीजिए, k का मान ऐसा ज्ञात कीजिए उससे दो बराबर मूल हों, उसके दो बराबर मूल हों। सबसे पहले क्वेश्चन दूसरा का पहला क्या बोल रहा है, लिख रहा है, देखिए क्वेश्चन क्या बोल रहा है, two x square plus k x plus three, ठीक है, बराबर में बोल रहा है 0, ठीक है। अब सवाल क्या बोल रहा है कि जो दिया गया समीकरण है इसके दोनों मूल क्या हैं, बराबर हैं। समझ में आ रहा है जो पहलू। सबसे पहले लिखिएगा ऐसे सवालों में कि यहाँ a का वैल्यू कितना है, आप देख पा रहे होंगे 2, क्योंकि एक्स स्क्वायर वाला 2 है। b का वैल्यू कितना है, तो b वाला जो x का गुणांक होता है, तो x का गुणांक क्या है, k, तो b का वैल्यू k हो गया। C का वैल्यू कितना हो गया, c का वैल्यू 3 हो गया। अब a b c का तो मान आप देख लिए। अब यहाँ पे बोल रहा है कि आपको k का मान क्या करना है, निकालना है। कब दिया है, दिया है, क्या दिया है, इस समीकरण के, इस समीकरण के दोनों मूल, दोनों मूल क्या हैं, बराबर हैं। अब ध्यान से देखिए ये वाला चीज आखिर कोई भी देखिए मैथमेटिक्स आप पढ़ रहे हैं ना, आप मैथ पढ़ रहे हैं तो आप चीजों को एक एक चीज को समझिए कि आखिर सर ये बात कैसे लिख रहे हैं। इस समीकरण के दोनों मूल बराबर है, ये कहाँ से लिख रहे हैं, तो सवाल यहाँ दिया है कि उसके दो बराबर मूल हैं, हों, ठीक है, तो इसीलिए इस समीकरण के दोनों मूल क्या हैं, बराबर हैं। तो आपको हम पिछले क्लास की वीडियो, पिछले क्लास याद दिलाना चाहते हैं जब हम लोग मूलों की प्रकृति पढ़ रहे थे और वही चीज आ गया, उल्टा पूछ दिया कि दोनों मूल बराबर हैं। तो जब दोनों मूल बराबर होते हैं तो हम लोग लिखते हैं अतः कि d बराबर कितना होगा, ज़ीरो होगा। D बराबर जब ज़ीरो होता है तब दोनों मूल क्या होता है, बराबर है। तो दोनों मूल जब बराबर होगा तो d का मान कितना होगा, ज़ीरो के बराबर होगा। और d का फार्मूला क्या होता है आपको पता है ना, b square minus four A C बराबर में ज़ीरो। और यहाँ पे a का मान टू है, b का मान k है, c का मान तीन है, इसको रख दीजिए। तो हम b का मान रख दिए कितना, k, तो k का square minus four into a का मान टू और c का मान तीन, देख रहे हैं ना यहाँ से, बराबर कितना, ज़ीरो। के स्क्वायर, अब इसको गुना करना है, चार दूनी के आठ, आठ त्री के चौबीस, चौबीस का चौबीस लिख देंगे बराबर ज़ीरो। तो इस तरह से हम लोग के स्क्वायर बराबर इधर वाला माइनस चौबीस उधर जाएगा तो कुछ में चला जाएगा, चौबीस चला जाएगा। और यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि स्क्वायर जब है तो स्क्वायर हटता है तो इधर रूट चढ़ जाता है, इसलिए के का मान कुछ ही हो गया प्लस माइनस रूट चौबीस, यानी कि के का मान हो जाएगा प्लस में रूट चौबीस या फिर के का मान हो जाएगा माइनस में रूट चौबीस, ठीक है। तो दोनों ही। अब आपको ये लग रहा होगा कि आप तो बोले थे कि मूल बराबर है, तो ये थोड़े ना मूल है। मूल किसको बोलते हैं, x के ना मान को मूल बोलते हैं। तो इसका जब एक के के जगह पे इतना रख के निकालिएगा ना रूट चौबीस, तब जो है मूल जो है बराबर हो जाएगा, ठीक है। हालांकि हम लोगों को ये मूल बराबर था, इससे हम लोग ई वाला चीज़ निकालते हैं डी बराबर जीरो, और डी बराबर जीरो करते तो के का मान निकालना था, तो के का मान बुक में देख लीजिएगा, दोनों ही आंसर हो सकता है। चलिए अब दूसरा का हम लोग दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। दूसरा का दूसरा क्वेश्चन, दूसरा में भी यही बोल रहा है, दूसरा दिखा देते क्वेश्चन क्या है, k x into x minus two plus six equal to zero, ये क्वेश्चन है, देख लीजिए। अब इसमें भी वही बात बोल रहा है कि कौन सा बात, d इक्वल टू सॉरी दोनों मूल जो है बराबर है इसका। सबसे पहले आप इसको अच्छा से लिख लीजिए, के एक्स को x से गुना करेंगे तो क्या होगा, के एक्स स्क्वायर, ठीक है, और माइनस टू को के एक्स से गुना करेंगे तो यहाँ हो जाएगा minus two k x plus six बराबर जीरो। यहाँ से आप ये निकाल लीजिए कि ए का वैल्यू कितना हो गया, के, एक्स स्क्वायर के बगल वाला के होता है, एक्स के बगल वाला बी होता है, तो बी के मान हो गया माइनस टू के, और सी का मान कितना हो गया छः। तो ए का मान, बी का मान, सी का मान पता चल गया। अब जब ए का मान, बी का मान, सी का मान पता चल गया, तब यहाँ से आप लिखिएगा दिया है, क्या दिया है भाई, तो आप देख लो क्या दिया है। दिया है कि इस समीकरण के दोनों मूल, इस समीकरण के दोनों मूल क्या हैं? बराबर हैं। जब दोनों मूल बराबर हैं तो हम लोगों को क्या पता चला कि d बराबर जीरो और d का मान को जी b square minus four A C बराबर जीरो। तो b का वैल्यू कितना? तो b का वैल्यू देखिए माइनस टू के, तो यहाँ रख देंगे माइनस टू के का स्क्वायर, क्योंकि b का ना स्क्वायर है तो b का मान रख दिए। फिर रखना है माइनस फोर का फोर रख देंगे, a इंटू सी, तो a का मान कितना? K, तो a का वैल्यू k रख दिए। C का मान कितना? सिक्स, तो c का वैल्यू सिक्स रख दिए इक्वल टू जीरो। अब माइनस टू के का स्क्वायर है तो माइनस टू का स्क्वायर कितना होगा? फोर, और k का स्क्वायर के स्क्वायर, फिर माइनस सिक्स फोर जा कितना? तो ट्वेंटी फोर के इक्वल टू में जीरो, ठीक है। तो यहाँ से आप ये लिख सकते हैं कि यहाँ के का वैल्यू निकालना है तो हम ऐसे भी निकाल सकते हैं। यहाँ से फोर के फोर के कॉमन हो रहा है तो आप फोर के को कॉमन कर लीजिए। तो फोर के जब कॉमन कर लेंगे तो यहाँ क्या बन रहा होगा? के बन रहा होगा, देख पा रहे होंगे। फोर के के जगह पे यहाँ पे से भी फोर के, यहाँ से भी फोर के कॉमन कर लिए तो यहाँ के बच रहा होगा, और माइनस यहाँ चार कॉमन ले लिए तो यहाँ छः बचेगा, क्योंकि छः चौका चौबीस के इक्वल टू जीरो। तो हम लोग इसको दो पार्ट में तोड़ सकते हैं, एगो फोर के बराबर जीरो, क्योंकि दोनों गुना में ना है, तो एगो फोर के के जगह पे जीरो रख सकते हैं, एगो के माइनस सिक्स के जगह पे जीरो रख सकते हैं। तो यहाँ हो जाएगा के का वैल्यू जीरो, के का वैल्यू छः। अब दो गो आंसर में से अब कौन सा आंसर सही होगा या कौन सा आंसर गलत होगा, तो ये जो समीकरण है ना, कौन सा समीकरण भाई, तो ये फोर के स्क्वायर माइनस चौबीस के, तो इसके के जगह पे आप के का वैल्यू जब जीरो रखिएगा तो जीरो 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 आ जा रहा है, के का वैल्यू छः भी आ जाएगा। तो अब दोनों ही आंसर हो सकता है, अपने बुक में देख लीजिएगा जो सही आंसर सिक्स ही होना चाहिए, क्योंकि के का वैल्यू अगर जीरो हुआ तो यहाँ पे देखिए के का वैल्यू अगर जीरो हुआ तो यो जीरो हो जाएगा, यो जीरो हो जाएगा, है ना। यहाँ पे तो छः बच जाएगा, तो यहाँ छः थोड़ा ना आना चाहिए, जीरो आना चाहिए। तो इस तरीके से हम लोगों का जीरो जो है अमान्य उत्तर हो जाएगा। अमान्य उत्तर क्यों हो जाएगा? इसलिए क्योंकि k का मान अगर जीरो रखते हैं इस समीकरण में तो ये भी जीरो हो जाएगा, क्योंकि k zero को किसी संख्या से गुना करते हैं तो इहो जीरो इहो जीरो। अब खाली छः बच गया, हमको तो बराबर के उधर जीरो ना लाना था, इसीलिए ये हम लोगों को जीरो जो है अमान्य उत्तर है, तो हम लोग k का वैल्यू सिक्स आंसर कर देंगे। चलिए आइए आगे क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर तीन, क्योंकि इसमें टोटल पांच ही क्वेश्चन है, हम लोग दो क्वेश्चन को कंप्लीट कर लिए हैं। तीसरा क्वेश्चन देखिए, पढ़िए क्या बोल रहे हैं।
सामने क्वेश्चन है आपके। तीसरा क्वेश्चन बोल रहा है, क्या एक ऐसी आम की बगिया बनाना संभव है जिसकी लंबाई चौड़ाई से दुगनी हो और उसका क्षेत्रफल जो है 800 मीटर स्क्वायर हो? यदि है तो उसका लंबाई चौड़ाई ज्ञात कीजिए। यदि है, यदि है का मतलब कि नहीं भी हो सकता है। अब है कि नहीं है इसको चेक करने के लिए वही बात हुआ। देखिए आप मूलों का अस्तित्व यहाँ पे दिख रहा है ना, वही मूलों का अस्तित्व यहाँ पे भी निकालना पड़ेगा, चेक करना पड़ेगा कि अस्तित्व है कि नहीं है। इसीलिए लिखा गया यदि है तभी उसका लंबाई चौड़ाई ज्ञात करना है, अगर नहीं रहेगा तो आप लिख दीजिएगा कि इसे ज्ञात करना असंभव है, ज्ञात नहीं किया जा सकता है। सबसे पहले एक आम का बगिया है और लंबाई जो है चौड़ाई से दोगुनी है, तो चौड़ाई को अगर x मानेंगे तो लंबाई हो जाएगा दो गुना यानी कि टू एक्स। तो आपको क्या मानना पड़ेगा, चौड़ाई को x मानना पड़ेगा। तो यहाँ लिखिएगा माना कि आम की बगिया की चौड़ाई कितना, x metre, ठीक है। इसलिए लंबाई यानी कि इसलिए आ, आ, उसकी लंबाई यानी कि आम की बगिया की लंबाई, आम की बगिया की लंबाई कितना हो जाएगा, तो दो गुना है तो टू एक्स मीटर, ठीक है। अब यहाँ पे लिखिएगा दिया है, सवाल में क्या दिया है कि क्षेत्रफल मेरा कितना होना चाहिए, तो सवाल में लिखा है कि क्षेत्रफल आपको 800 मीटर स्क्वायर होना चाहिए, तो क्षेत्रफल तो दिया है भाई 800 मीटर स्क्वायर, ठीक है। तो क्षेत्रफल का फार्मूला क्या होता है, आयतकार न है, आम की बगिया जो कैसी है, आयतकार है, तो आयतकार है तो आयत का क्षेत्रफल क्या होता है, लंबाई गुना में चौड़ाई इज इक्वल टू 800, और लंबाई कितना है, लंबाई टू एक्स है, तो यहाँ रख दीजिए टू एक्स इंटू चौड़ाई कितना है एक्स, तो यहाँ रख दीजिए एक्स बराबर 800। टू एक्स को एक्स से गुना कीजिए तो कितना हो जाएगा टू एक्स स्क्वायर, इधर 800 है या फिर देख लीजिए तो इधर 800 है तो 800 कर दीजिए, है ना। तो यहाँ से एक्स स्क्वायर के बगल में दो गुना में है तो 800 इधर क्या हो जाएगा, तो दो भागा में चला जाएगा, 400 बार में कट जाएगा, तो एक्स स्क्वायर बराबर 400। तो जब एक्स स्क्वायर बराबर 400 तो निकल सकता है ना, क्यों, क्योंकि इधर स्क्वायर है उधर जाएगा तो रूट में चल जाएगा, तो एक्स बराबर उधर चल जा, जा, जाता है तो प्लस माइनस में हो जाता है रूट, तो इस तरह से प्लस माइनस बीस आएगा।
तो x का मान दो गो आया, दिख पा रहे होंगे, x का वैल्यू दो गो आया, x का वैल्यू आया प्लस में बीस और एक आया माइनस में बीस। तो कौन सा अमान्य होगा? तो माइनस वाला जो अक्सर मान होता है वो अमान्य हो जाता है, तो ये अमान्य उत्तर है। अब x का वैल्यू तो बीस आ गया, तो हम यहाँ लिखेंगे अतः, उतना लैंग्वेज लिख दीजिएगा, अतः आम की चौड़ाई बराबर बीस, ठीक है, क्योंकि आमे के ना चौड़ाई यहाँ माने थे x, तो x के मान आया है तो वही ना आम की चौड़ाई होगा, तो आम की चौड़ाई बराबर बीस मीटर। इसलिए आम के चौड़ाई, सॉरी आम के चौड़ाई नहीं, आम के बगिया की चौड़ाई, अच्छा से लैंग्वेज लिख लीजिएगा, और यहाँ लिख लीजिएगा इसलिए आम के बगिया के लंबाई टू एक्स, तो दो गुने बीस चालीस मीटर, यानी कि इसका लंबाई हो जाएगा चालीस और चौड़ाई हो जाएगा बीस। तो इस तरीके से इस क्वेश्चन को करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चार की ओर। क्वेश्चन नंबर चार क्या बोल रहा है जरा देखिए। क्वेश्चन क्वेश्चन कुछ इस तरीके से बोल रहे हैं, क्या निम्न स्थिति संभव है? क्या निम्न स्थिति संभव है? यदि है तो उसकी वर्तमान आयु ज्ञात कीजिए। अच्छा, संभव है तब ज्ञात करना है, और संभव नहीं है तो नहीं ज्ञात करेंगे। दो मित्र की आयु का योग बीस है, यानी कि दो गो मित्र हैं, एगो पहला मित्र है, एगो दूसरा मित्र है, और दोनों के आयु का योग कितना है, बीस है। तो आप इस क्वेश्चन में मानिए, चौथा क्वेश्चन में माना कि पहले मित्र की आयु एक्स वर्ष, ठीक है, पहले मित्र की आयु कितना माना है, एक वर्ष, इसलिए दूसरे मित्र की आयु, दूसरे मित्र की आयु कितना होगा, तो दोनों को मिला के बीस है और एगो के एक्स है, तो दूसरा का हो जाएगा बीस माइनस एक्स वर्ष होगा ना, क्योंकि हम ऐसा क्वेश्चन पहले भी किए हैं कि दोनों का जोड़ मिला के बीस रहेगा तो एगो के जब एक्स मानते हैं तो दूसरा कितना होता है, बीस माइनस एक्स हो जाता है, ठीक है। अब जब ऐसा सिचुएशन आ गया, फिर क्या बोल रहा है, चार वर्ष पूर्व उनकी आयु का गुणनफल अड़तालीस था। देखिए चार वर्ष पूर्व बोल रहा है, तो अब यहाँ पे लिखिए चार वर्ष पूर्व, चार वर्ष पूर्व, ठीक है, चार वर्ष पूर्व पहले मित्र की आयु कितनी होगी, पहले मित्र की आयु, जब अभी उसका वर्तमान, माना कि पहले मित्र का वर्तमान आयु, यहाँ पे, यहाँ पे वर्तमान लगा दीजिएगा, वर्तमान आयु x, तो चार वर्ष पहले जो पहला का कितना होगा, तो x माइनस चार, ठीक है, और चार वर्ष पहले दूसरा मित्र कितना होगा, दूसरा मित्र की आयु, यानी कि दूसरा मित्र अभी कितना है, बीस माइनस एक्स, अब ई जो है चार साल पहले कितना होगा, तो बीस माइनस एक्स में से इसमें भी चार घटा देंगे, क्योंकि चार वर्ष पहले बोल रहा है, तो चार वर्ष पहले बोल रहा है तो पहला वाला में से भी चार घटा दिए और दूसरा वाला में से भी चार घटा दिए, तो इसको घटाकर कितना आया, एक जाति वाला बीस और चार है तो बीस में से चार गया तो कितना, सोलह माइनस एक्स। अब क्या बोल रहा है, अब लिखिएगा प्रश्न से। प्रश्न यही बोल रहा है कि चार वर्ष पहले जितना जितना साल के था ना दोनों, उसको गुना करने पर अड़तालीस आता है। ठीक है, आप समझिए बात को। चार वर्ष पहले जितना पहला मित्र था और जितना दूसरा मित्र था, ये दोनों को गुना करने पर अड़तालीस आता है। यानी चार वर्ष पहले पहला मित्र कितना था, तो एक्स माइनस चार, और चार वर्ष पहले दूसरा मित्र कितना था, तो सोलह माइनस एक्स, और दोनों को गुना करने पर आ रहा था अड़तालीस। अब जरा सबसे पहले यहाँ पे इसको गुना कीजिए, तो एक्स को सोलह से सोलह एक्स, चार को और इसी एक्स को माइनस एक्स से, तो कितना बनेगा, माइनस एक्स स्क्वायर। ठीक है, क्योंकि हम लोग तो गुना करना ऐसा सीखे हैं ना, बारी बारी से करते हैं। अब इस माइनस चार को सोलह से, तो कितना हो जाएगा, सोलह चौका चौंसठ, माइनस में चौंसठ, और ये माइनस माइनस क्या होगा, प्लस फोर एक्स बराबर अड़तालीस। यहाँ से आप देख पा रहे होंगे माइनस में एक्स स्क्वायर है और एक्स वाला सोलह एक्स यहाँ है और चार एक्स यहाँ, तो सोलह और चार मिलके कितना हुआ, बीस एक्स। ठीक है, और ये माइनस चौंसठ है तो माइनस चौंसठ रखेंगे, और ये अड़तालीस इधर है, इधर आएगा तो माइनस अड़तालीस बराबर में हो जाएगा जीरो। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे क्या बच रहा है, माइनस एक्स स्क्वायर और प्लस बीस एक्स, और ये हो जा रहा है आठ चार बारह के दो, हाथ में एक, और छः चार दस और एक ग्यारह बराबर में जीरो। अब यहाँ से आप ए का वैल्यू दिखा लिए तो कितना होगा, यहाँ ए का वैल्यू हो जाएगा माइनस एक, बी का वैल्यू हो जाएगा बीस और सी का वैल्यू हो जाएगा माइनस एक सौ बारह। अब डी का मान निकालिए तभी ना चेक होगा कि इसका संभव है कि नहीं संभव है, क्योंकि सवाल तो बोला है कि संभव है तभी निकाल लीजिए, तो अब पहले चेक कीजिए कि संभव है कि नहीं है। तो B square minus four A C. तो डियर स्टूडेंट्स, हम यहाँ आपको क्या कर रहे हैं, इसको निकाल नहीं रहे हैं, आप इसको खुद से निकालिएगा, और खुद से निकालिएगा तो इसका डी का वैल्यू जो आएगा वो माइनस में आएगा। तो आप लिख दीजिएगा इसका, आ, ऐसे लिखिएगा कि यह डी का वैल्यू माइनस में आता है तो क्या लिखेंगे, क्योंकि यहाँ तो बोल रहा है कि संभव है तब लिखिएगा। यहाँ पे लिखिएगा कि चूंकि डी का मान ऋणात्मक है अतः इसका मान निकालना संभव नहीं है। ठीक है, यही लिख दीजिएगा, अपनी भाषा में कुछ भी लिख सकते हैं, ऐसा नहीं है कि जो हम बोल रहे हैं बस उसी बात को लिखना है, अपना दिमाग लगा के भी यहाँ पे लिख सकते हैं कि इसका मान निकालना संभव नहीं है क्योंकि डी का मान ऋणात्मक है, अतः इसका हल नहीं किया जा सकता है, इसा, इसे ज्ञात नहीं कर सकते हैं सिंपल वे में। तो आप यहाँ पे डी का मान निकालिएगा तो किस में आएगा, बिल्कुल माइनस में आएगा, और जब माइनस में आएगा तो हम लोग इसको नहीं निकाल सकते हैं, ठीक है। चलिए तो अब हम लोग क्या कर सकते हैं, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच देख पा रहे हो, क्वेश्चन है पांचवा क्वेश्चन, क्या परिमाप 80 मीटर तथा क्षेत्रफल 400 मीटर स्क्वायर के एक पार्क को बनाना संभव है? यदि है तो उसका लंबाई और चौड़ाई ज्ञात कीजिए। ठीक है, सवाल क्या बोल रहा है कि एक जो है क्या है, पार्क है, ठीक है। अब जब पार्क है और उस पार्क का हमें परिमाप दिया है 80 और क्षेत्रफल दिया है 400, अगर इसको बनाना संभव है कि नहीं है, अगर बनाना संभव है तब जाकर हमें लंबाई और चौड़ाई ज्ञात करना है। तो सबसे पहले पांचवा क्वेश्चन समझिए कि क्या बोल रहा है। एक पार्क है और पार्क का लंबाई हमको नहीं पता है, तो आप पहले पार्क बना लीजिए, वो सीधा बनेगा। एक पार्क बना लिए। अब इस पार्क का हमें परिमाप दिया है और क्षेत्रफल दिया है। क्षेत्रफल कितना दिया है, 400 मीटर स्क्वायर, 400 मीटर स्क्वायर। और इसका जो चारों तरफ का घेरा है उसी को ना परिमाप बोलते हैं, चाहे परिमिति बोलते हैं। परिमाप दिया है 80 मीटर, ठीक है। हम लोग जानते हैं कि कोई भी आयत का परिमाप होता है उसका फॉर्मूला दो गुने लंबाई प्लस चौड़ाई होता है। तो सबसे पहले आप कीजिएगा क्या, एक चीज तो मानना ही पड़ेगा, माना कि पार्क का लंबाई, पार्क का लंबाई एक्स मीटर, आप यानी कि पार्क का जो लंबाई है उसका एक्स मीटर मान लिए, ठीक है, एक्स मीटर मान लिए। जब पार्क का लंबाई एक्स मीटर मान लिए तो अब लिखिएगा चूंकि परिमाप दिया है, परिमाप कितना दिया है, 80 मीटर दिया है ना, 80 मीटर दिया है। और जब 80 मीटर दिया है तो परिमाप का फॉर्मूला कुछ होता है, दो गुने लंबाई प्लस चौड़ाई, यही ना, बराबर 80, ठीक है, दो गुने लंबाई प्लस चौड़ाई बराबर 80। अब यहाँ पे हम चूंकि आप ये देखिए कि दो गुना लंबाई को हम कितना माने हैं एक्स, तो यहाँ पे रख दीजिए एक्स प्लस में कौची चौड़ाई बराबर कितना 80। अब दो चूंकि गुना में ना है, ये तो ब्रैकेट में है यानी कि गुना में है, तो दो इधर जाएगा तो कुछ ही होगा भागा में, तो x plus चौड़ाई बराबर 80 भागा दो, तो कितना से कटेगा 40। इसलिए हम बोल सकते हैं, आप देख पा रहे होंगे कि चौड़ाई बराबर कितना हो गया, तो इधर प्लस एक्स था ना, तो उधर गया तो कुछ ही हो गया माइनस एक्स, तो 40 माइनस एक्स मीटर, ठीक है। यानी कि कुल मिलाकर हम लंबाई अगर x मानेंगे तो परिमाप के वजह से हम लोग को चौड़ाई पता चल गया कितना, 40 माइनस में x। अब फिर से लिखिएगा पुनः पुनः दिया है, क्या दिया है भाई? तो दिया है हमें क्षेत्रफल। कितना क्षेत्रफल दिया है? तो सवाल में 400 मीटर स्क्वायर, 400 मीटर स्क्वायर। तो क्षेत्रफल का फार्मूला कुछ ही होता है, लंबाई गुना चौड़ाई बराबर कितना? 400, यही ना। तो लंबाई कितना है? लंबाई हम x माने हैं तो लंबाई को x रखिए और इंटू चौड़ाई कितना आ रहा है? चौड़ाई आ रहा है 40 माइनस एक्स, तो यहाँ रखिए 40 माइनस एक्स बराबर कितना? 400। अच्छा, इस x को 40 से गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा? तो यहाँ हो जाएगा 40x और प्लस माइनस माइनस कितना, x को x से x स्क्वायर बराबर हो जाएगा 400। जरा इसी को हम लोग अगर अच्छे से लिखेंगे, इसी को अगर अच्छे से लिखेंगे, आप देख पा रहे होंगे इसको, किसको भाई, तो ये हाँ इसको, तो हम यहाँ पे सबसे पहले कि क्या लिख सकते हैं, सबसे पहले लिख सकते हैं यहाँ पे माइनस एक्स स्क्वायर, ये वाला को हम पहले लिख दिए, फिर माइनस सॉरी प्लस में चालीस ना है, तो यहाँ पे प्लस चालीस एक्स और ये वाला चार सौ जब इधर आएगा तो क्या होगा, माइनस चार सौ बराबर जीरो, उधर तो जीरो बच जाएगा। अब चलिए, अब संभव है कि नहीं ऐसा पार्क बनाना, अब यहाँ से आपको पता चल जाएगा कि ऐसा पार्क बनाना संभव है कि नहीं है। अगर है तब जाके x का मान निकाल लेंगे। तो अब यहाँ से देखिए, यहाँ a का वैल्यू कितना, माइनस वन, बी का वैल्यू कितना, चालीस प्लस में, और सी का वैल्यू हो जाएगा माइनस चार सौ। तो आप पहले यहाँ से फिर से हम यहाँ से आपका अधूरा छोड़ते हैं, डी का मान आपको खुद से निकालना है। अगर डी का वैल्यू अगर ऋणात्मक आएगा तो आप लिख दीजिएगा कि इस पार्क को बनाना संभव नहीं है क्योंकि डी का मान, विवेचक का मान ऋणात्मक आ गया, ठीक है। अगर डी का वैल्यू अगर प्लस में आता है इसको सॉल्व करते करते, तो आप लिखिएगा कि इस पार्क को बनाना संभव है, ठीक है। जब बनाना संभव है तो खाली कह नहीं देना है कि बनाना संभव है, आपको बना के दिखाना है। तो तब आप लगाइएगा फार्मूला द्विघाती सूत्र वाला, x बराबर minus b plus minus root d बटा टू ए फार्मूला लगाइएगा। इससे आप चलते चलते एगो प्लस में आएगा एगो माइनस में आएगा, तो जो माइनस में आएगा वो अमान्य उत्तर हो जाएगा और जो प्लस में हो जाएगा वो हो जाएगा x का मान, और जो x का मान हो जाएगा तो उसको हम लोग पार्क का लंबाई बोल देंगे कि पार्क की लंबाई बराबर उतना जितना x का मान आएगा। तो अब उसके नीचे लिख दीजिएगा अब पार्क की चौड़ाई बराबर, तो चौड़ाई कितना है, तो चौड़ाई अभी निकाले ना यहाँ पे कहाँ, हाँ चालीस माइनस एक्स, यानी कि उसको चालीस में से घटा देंगे। तो चौड़ाई जब निकालना होगा तो उसको हम लोग चालीस में से एक्स को घटा देंगे, यानी कि एक्स का जो मान पॉजिटिव आएगा, धनात्मक आएगा, उसको हम लोग चालीस में से घटा देंगे तो जितना मीटर आएगा वो हम लोगों का क्या हो जाएगा, चौड़ाई हो जाएगा और लंबाई हम लोगों को खुद निकल जाएगा, क्योंकि हम लोग एक्स को ना लंबाई माने थे तो एक्स का जो आंसर आएगा वो लंबाई हो जाएगा। तो बहुत खुशी की बात है कि हम लोग द्विघात समीकरण के इस चैप्टर को टोटल अच्छे तरीके से, ढंग से सॉल्यूशन किए हैं। लेकिन आपको क्या करना है ना, बैठना नहीं है, क्योंकि मैथ एक ऐसा सब्जेक्ट है जो क्या होता है, एक बिल्कुल प्रैक्टिस का चीज़ है। प्रैक्टिस जितना आप ज़्यादा करेंगे उतना ज़्यादा आप इंटेलिजेंट होंगे, उतना ज़्यादा आप टैलेंट होंगे। तो आपको इस एक्सरसाइज को खुद से प्रैक्टिस करते रहना है, क्योंकि यहाँ तो क्लासेस जान ही रहे हैं, लॉकडाउन की स्थिति में सभी चीज़ें बंद पड़ी है। अगर नहीं रहती तो यहाँ पे हर सैटरडे को टेस्ट भी होते रहता, तो वो सभी चारे, वो सभी सारे चीज़ होते रहती। लेकिन यहाँ पे प्रॉब्लम ये आ रहा है कि हम लोग अब घर पे बैठे हैं तो आपको ईमानदारी बरतना होगा, खुद से प्रैक्टिस करना होगा। वही नहीं, घर में अगर कोई पढ़ने वाला है तो उनसे आप चैलेंज करो, क्योंकि चैलेंज करते वही लोग हैं जो पढ़ने में टैलेंट होते हैं, पढ़ने में तेज होते हैं। आप घर में जो भी सीनियर लोग हैं पढ़ने में, उनसे आप ये बोलो, चैलेंज करो कि इस एक्सरसाइज को आप कहीं से भी क्वेश्चन पूछ लो, हम मेरे अंदर में है, मेरे मुट्ठी में है, कहीं से भी क्वेश्चन पूछ लो, हम बता सकते हैं। तो इन चीज़ों को आप चैलेंज करो। अगर मान लिया जाए कि एक घर में अगर दो दो स्टूडेंट्स हैं जो एक ही क्लासमेट हैं, एक ही क्लास के साथ हैं, उनका यही सेशन चल रहा है, तो और तो बढ़िया बात है। आप दोनों में कंपटीशन करो, क्वेश्चन करो एक दूसरे के साथ, क्यों नहीं आप तेज बनोगे। लॉकडाउन में ऐसा नहीं है कि आप घर पे पढ़ाई नहीं करोगे, अच्छे से नहीं पढ़ सकते हो, अगर आप चाहोगे तो पढ़ोगे। तो इस तरीके से आपको हम दिखा देना चाहते हैं कि हम लोग 4.4 टोटली हम लोग पढ़ लिए हैं, ये आपका बुक है। तो अगला चैप्टर जान ही रहे हैं कि बहुत महत्वपूर्ण समांतर श्रेणी है, ये पांचवा चैप्टर है। अब ये समांतर श्रेणी चैप्टर को हम लोग अगले दिन डिस्कस करेंगे और इसमें थोड़ा सा दिखा देते हैं कि हम लोगों को कितना एक्सरसाइज है, लगभग कितने दिन में समाप्त हो जाएगा। तो ये भी हम लोग, ये 5.1 है, ठीक है। अब ये 5.1 है, तो और देखते हैं कितना है, 5.1, 5.1, इधर 5.2 हो गया और इधर 5.1, 5.1, 5.3 तक के है, 5.3 तक, बस 5.3 तक है। एक होता है 5.4 ऐच्छिक है और यहाँ ऐच्छिक में लिखा हुआ है प्रश्नावली परीक्षा की दृष्टि से नहीं है, तो हम इस क्वेश्चन को छोड़ते चले जाएंगे। यानी कि जो ऐच्छिक वाली एक्सरसाइज है ना, वो कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, हम लोग का टाइम झुटका वेस्ट रहेगा। तो हम लोग को लॉकडाउन में उतनी क्लासेस बंद भी हो गई हैं, तो अगर मेरे पास टाइम होता तो हम लोग ऐच्छिक को करते भी चलते। तो इसीलिए फ़िलहाल ऐच्छिक को हम लोग क्या करते हैं, छोड़, नाम ही है ऐच्छिक। ऐच्छिक का मतलब इच्छा है तो बनाइए, नहीं तो छोड़ दीजिए, क्योंकि यहाँ साफ लिखता है प्रश्नावली परीक्षा की दृष्टि से नहीं है।
यानी कि परीक्षा में ये इस एक्सरसाइज से नहीं आता है क्वेश्चन, ठीक है। तो हम लोग को कुल मिलाकर देखा जाए तो 5.3 तक की एक्सरसाइज है, लेकिन फिर भी 10 से 15 दिन लग ही जाएंगे इस क्वेश्चन, इस एक्सरसाइज को करने में। तो हम कोशिश करेंगे कि जल्दी ही हो, लेकिन उसमें आपका भी साथ चाहिए। आप चीज़ों को समझकर अच्छे से सॉल्यूशन कीजिए तो हम अच्छे से और आगे बढ़ सकते हैं। तो फिलहाल आज की क्लास के मैथ को यहीं तक ख़त्म करते हैं, फिर मिलते हैं अगले क्लास में। धन्यवाद।